नमस्कार दोस्तों, Imperial agro classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं JET exam 2021 के अंदर आपका जो माइनस मार्किंग का पैटर्न है वो किस प्रकार काम करता है, क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे हैं उनके कमेंट मुझे मिले और बहुत सारे बच्चों के ने व्हाट्सअप मुझे किया कि सर एक बार माइनस मार्किंग का थोड़ा बता दीजिए, क्योंकि हमें कंफ्यूज है थोड़ा और हमें एग्जामिनेशन हॉल में कंफ्यूजन ना हो, इसलिए आप थोड़ा सा पहले क्लियर कर दीजिए। तो इसी बारे में आज डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहें। अब पहले आपको बेसिक जानकारी दे देता हूँ कि आपके जो जेट एग्ज़ाम है, जेट एग्ज़ाम के अंदर टोटल प्रश्न जो आएंगे वो कितने आएंगे, 120 आएंगे, जिसमें से एग्रीकल्चर के 40 क्वेश्चन आएंगे, बायोलॉजी के 40 क्वेश्चन आएंगे और केमिस्ट्री के भी कितने आएंगे, 40 क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो कितने हैं, 120 हैं। प्रत्येक जो क्वेश्चन है वो कितने नंबर का है, 4 नंबर का है, ये जानकारी आपको पता होनी चाहिए। और प्रत्येक प्रश्न 4 नंबर का है और जो टोटल मार्क्स है वो कितने हैं, 480, यानी कि आपका जो जेट का पेपर है वो कितने नंबर का है, टोटल 480 नंबर का आपका पेपर होगा। अब आपको समझना है, अगर आप सही आंसर करते हो किसी क्वेश्चन का तो सही आंसर करने पर आपको कितने नंबर मिलेंगे, सही आंसर करने पर आपको 4 नंबर दिए जाएंगे। लेकिन अगर आप किसी क्वेश्चन का गलत आंसर करते हो तो गलत आंसर करने पर आपका 1 नंबर काट लिया जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखना आप। यानी कि अगर आपने गलती से भी किन्हीं 4 प्रश्न का जो उत्तर है वो गलत दे दिया तो आपका जो एक सही किया हुआ प्रश्न है वो सही किया हुआ प्रश्न भी आपका कट जाएगा। इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो, या आप ऐसे भी समझ सकते हो कि प्रत्येक बार आपने गलत आंसर दिया तो आपका एक एक नंबर कटता जाएगा। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत सारे स्टूडेंट को ये पता नहीं है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.